तो चलिए गाईज आज आपको लेकर के चलता हूं तोरी की खेती में किस तरह से तोरी की खेती होती है और तोरी की बेल से किस तरह से तोरी को तोड़ा जाता है और उसके बाद कलक्ट करके मंडी में भेजा जाता है तो जैसे कि आप देख रहे हैं सामने पूरी तोरी की बेल कि यह जो बड़े-बड़े डंडे लगा रखें उनको उपर तारबांदे हुए उनको ऊपर तोर js की बेल चड़ी उए और यहांसे यह ची तोर्य को आपको काम हो रहा है जैसे कि यह mpv इधर भी एक बाड बनाई जाती है उसके उपर फिर ये बेल चड़ती है को कि अगर जो जमीन में रहेगी तो मिट्टी से तोरई को खराब होने का खत्रा रहता है जिस वजा से उचाई पे डंडे लगा करके उस पे तार बांद करके उस पे बेल को चलाया जाता है इस तरह से इस तरह से ये तोरई की खेती है और यहां से तोरई तोड़ करके इखटी करी जा रही है बाल्टी में बहुत सारी तोरई हमने तोड़ के इखटी कर भी ली है और ये कंटिन्यू हम निकाल रहे हैं तोरई को और पूरे खेत में यह आप देख सकते हूं उपर से तोरई हो रखी है जितना आसान हमें लग रहा है यह तोरही को तोड़ना यहां खेत में से उतना आसान है नहीं क्योंकि बहुत ज्यादा गर्मी हो रखी है इस समय खेत में और जैसे कि आप देख रहे हो यह किस तरह से अंदर घुस करके तोड़ा जा रहा है तोरही को तो आप समझ सकत किड़े भी हो सकते हैं और गर्मी तो अलड़ी इतनी होई रखी है वहाँ पे और इतनी मुश्किलों में यह तोरी को तोड़ा जाता है यहां से और फिर एक किसान इतनी महनत करता है तब यह बजार में पहुचाई जाती है जैसा कि आप देख रहे हैं वहाँ से तोड़ने के अब हम जानकारी के लिए चलते हैं जो बाबा जी है जिनोंने कर रखी है यह खेती और पहले भी हम मिर्चो के बारे में जानकारी ले चुका है इनसे तो बाबा यह जो तोरी की फसल है यह कितने दिनों में लगवक तैयार हो जाती है तोरी बेल पर आ जाती है मतलब चालिस से पैतालिस दिन का समय लेती है जब हम बीज लगाते हैं उसके बाद बेल आती है बेल पे जो तोरी लगती है उसका लगवग टाइम पिरिड होता है हमारा 42-45 डेस लगवग 40-45 दिन तो यह कितने एरिया में हमने लगा रखी है इस समय तोरी की बेल डेल भीगा में लगा रखिया तो इस डेली कितना माल उतार लेता है कितनी तोरी हम तोडं है आसी से नब्बा किलो तोरी डेली उतर जाती है उतार लेती है टीक है तो यह था लगवग स्क्री साधार प्रेल सी जनकारी है कि हम देड़ भी का फसल में से 45 दिनों बाद तोरही लगना स्टार्ट हो जाती है और उस में से हम डेली 80-90 किलो तोरही हम तोड सकते हैं और मंडी में उन्हें बेच करके अच्छा मुनाफा कमाया जा सकता है तो गाईस अगर जो जानकारी पसंद आई है तो हमारे चनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और दूसरों के साथ शेर भी करें थेंक्यू